हेलो दोस्तों तिवारी एकेडमी में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम बात करेंगे एक्षो साई 7.1 के बारे में जिसमें सबसे पिले आपको समझना होगा कि एक्चुल में फ्रैक्शन होता क्या है देखिए अगर मैं बात करूं फ्रैक्शन के बारे में तो फ्रै इस वाटरमिलन के अगर मैं कहूं कि इसके दो पार्ट्स किये जाए तो क्या होगा यह हमारा एक फ्रैक्शन के लाएगा क्यों क्यों क्योंकि इस वाटरमिलन के एक पार्ट को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है तो इसको मैं लिख सकता हूं 1 अपॉन 2 क्यों क मैं four equal parts में divide करूँगा तो मैं इसी लिखूँगा one upon four इससे मैं लिखूँगा one upon four या फिर one fourth करूँगा इस fraction की value को हम percent में भी लिख सकते हैं यानि कि one upon two को अगर मैं 50 percent बोलूँ तो भी कोई problem नहीं है या इसको हम आगे के chapters में देखेंगे decimals में कैसे change करते हैं तो इसको हम अगर decimal में change करें तो 0.50 भी लिख सकते हैं यानि कि इस number को हम decimals में लिखें या फिर हम इसको percentage में लिखें या फिर हम इसे fraction में लिखें ये सब equal parts को बताते हैं और one fourth का मतलब क्या हो one fourth का मतलब होता है 25 percent अगर हम इसे change करते हैं percent में तो ये equal parts को बता रहा है अब आप समझे कि किसी भी fraction का notation होता है वो किस तरीके से होता है यानि कि किसी भी fraction को हम लिखते कैसे हैं इसको हमें समझना होगा कि उसका notation कैसा होता है रेखें दो parts होता है एक होता है हमारा numerator एक होता है numerator जिसको हम ऊपर की तरफ लिखते हैं दूसरा होता है हमारा denominator जिसको हम नीचे की तरफ लिखते हैं यानि कि जो ऊपर वाला part है जैसे कि यहाँ पे हमने लिख दिया one upon two ये चीज़ हमने लिख दिए one upon two तो one जो लिखा हुआ है वो हमारा कहलाएगा numerator और ये बताता है कि इस वाले part में से कितना part लिया गया है the tails the number of equal parts टेकन है ये equal parts को बताता है ये वारा कि हमने इसमें से क्या किया है एक-एक parts लिया है और जो हमारा denominator ये बताता है total number of equal parts जो नीचे वाला number होता है वो हमेशा total को बताता है किसको बताएगा हमेशा total को बताएगा और ये number of equal parts को बताता है ये देखिए यहां पर मैंने one fourth लिखा था तो number of parts यहां पर कितने है total कितने है ये हो गया one ये हो गया two हमारा ये हो गया three और ये हो गया four और सबको equal parts में मिल रहा है तो इसको हमने one fourth लिखा है इस तरीके से हम representation करते हैं किसी भी चीज़ का अगर जैसे मान लेज़ें कि इसमें से एक part का जैसे suppose करिए कि एक हमारे पास दिया हुआ है एक circle दिया हुआ है या आप इसे मान सकते हैं कि या हमारे पास एक जो कि एक आपके पास bread दिया हुआ जो कि बिल्कुल circular है या आप कह सकते हैं कि आपके पास एक पिज्जा दिया हुआ दिल्कुल और इस पिज्जे के टुकडे को मुझे दो parts में अगर मैं ऐसा divide करता हूँ दो parts में तो क्या होगा इसको अगर मैं 2 parts में क्ए पाइट करूंगा स्पोफ और एक पार्ट्स को मैंने color रगदिये, यह दो? इसको क्या बोलुगा मैं इसको 1 upon 2 इसको मैं लिक्होंगा 1 upon 2 parts में लेकिन अगर इसी को मैं 4 parts में divide करता हूं और इस 4 parts में से मैं अब यह कहना चाहरा हो कि यह जो part यह इसका 3 part color है आप देख पार है 3 parts color है तो इसको लिखूँगा मैं 3 upon 4 कितने parts color है 3 parts color है तो इसको मैं लिखूँगा 3 upon 4 अगर इसमें से हमारा अगर 2 parts के वल कर लो color होता तो फिर हम क्या लिखते है 2 upon 4 लिखते है यानि कि 1 upon 2 आ जाता हो वहां पर इस तरीके से हम किसी भी ची samples के बात करें तो आप पीजा ले सकते हैं कोई भी fruit cake chocolates जो होते हैं जिसको हम divide करते हैं अलग-अलग fractions होते हैं देखिए एक और चीज मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो fractions के types होते हैं उन्हें भी आपको समझना चाहिए कि कि कितने type के fractions होते हैं फिर हम इन questions पे आएंगे लेकिए अगर हम इनके types की बात करें इसको समझने की बात करें कि fractions के types क्या होते हैं इसके types बहुत ही simple होते हैं पेला एक होता है हमारा unit fraction क्या होता है हमारा unit fraction का मतलब क्या होता है जिसमें जो हमारा numerator होता है वो 1 होता है उसे हम unit fraction के तो जैसे हमने लिग दिया 1 upon 2 जैसे हमने लिख दिया 1 upon 4 जैसी हमने लिख दिया 1 upon 5 that is our unit fraction के लाई है इसी तरीके से अगर हम बात करें proper fraction के बारे में तो अगर हम यहाँ पे बात करेंगे proper fraction के बारे में तो जो हमारा proper fraction होगा proper fraction में होता क्या है आप समझे proper fraction में क्या होता है जो proper fraction में क्या होता है जो हमारा numerator वाला पार वो हमेस्ता छोटा होगा उसे हम प्रॉपर फ्रेक्शन कहते हैं और इसी तरीके से अगर हमसे पूछा जाता है कि इंप्रॉपर फ्रेक्शन क्या होते हैं तो आपको बिल्कुल सिंपल वे में आपको बताना होता है कि इंप्रॉपर फ्रेक्शन वे फ्रेक्शन होते हैं जिनक नियुमेरेटर चोटा होता है जिनका हमारा जो जिनका जो नियुमेरेटर होता है वो बड़ा होता है और जो उसका डिनुमेरेटर होता है वो चोटा होता है यानि कि जैसे कि हमने लिग दिया 5 पंच सफके तो आप थोड़ा तुशले यह वाला पार्टो वह बड़ा है यह इमोद्स अहरोenser कि लाए ग़ा और इसी इंप्रॉपर प्रफ्रेक्शिन को हम Polsce धेते हैं mixed fraction में किसमे mixed fraction में change करते है mix fraction केसा होता like 1 upon 2 1 upon 2 का मतलब 2 Χ 2 एक वह वकल सकते हैं तो यह होता है 3 upon 2 आप देख पा रहे है improper fraction को ही हम mixed fraction में change करते हैं तो इस तरीके से लिखते हैं जीसे में चौनले कि improper fraction में हमने लिखा किसी number को 3 upon 2 को तो मैं 3 को डिवाइड कर दूंगा 2 से तो एक हो जाएगा 2 वन जा 2 और यह हमारा नंबर यहाँ पर 1 आ जाएगा तो 1 1 अपॉन 2 इसको में देख सके हैं क्या 1 1 अपॉन 2 यह हो जाएगा हमारा कम्प्लिक्ट ली मिक्स्ट फ्रैक्शन तो आई हो कि आपको यह बेसिक चीजे समझ आ चुकी होंगी जो फ्रैक्शन से रिलिटेड हैं अब हम इसके क्वेशन को सॉल्ट करेंगे और देखेंगे बहुत इजी वे में बहुत ही असान से लेंग्विज में आपको मैं बताने वाला हों कि किस तरीके सा आप इनके आंसर पर इसको समझ सकते हैं और प्रैक्टिकल कर सकते हैं मेरे साथ सहन नोर्स बनाते चलिए और देखते चलिए question number first की अगर बात किया जाएं तो यहां पर देखें हमें representation बताना है जो sadded portion है यहां पर दो sadded दो पार्ट ऐसे हैं जो बिल्कुल completely sadded है तो इसको हम लिख सकते हैं 2 upon 4, total 4 parts हैं और 4 में से 2 parts sadded हैं यहां पर आप देख पा रहे हैं total जो हमारे पार parts दे जा रहे हैं वो 8 parts sadded है 9 में से इसी तरीके से आप यहां पर देख पा रहे हैं 4 parts color है 8 में से इस तरीके से हम अगर 3rd वाला questions हमने देखा इस तरीके से अगर हम 4th question की बात करें तो आप देख पाएंगे इसे हम लिख सकते हैं 1 upon 4 एक part completely colored है 4 में से इस तरीके से यहां पर देख यहां पर तरीके से हमारे पास 12 और 12 में से ग्याप और एक लिख रहे हैं आप three up on is 2 PA पर जो की यहां पर देख रहा है इसी तरीके से यहां पर देख पकिल जो pencil वाला part 10 10 out of 10 यहां पर करेंगे सब सेम तू सेम दिख रहे हैं यहां पर और 8 वाले पार्ट में अगर आप देखें ध्यान से तो हमारे पास 9 पार्ट में से 4 पार्ट ययासे हैं जोके इंट नर्ड हैं तो 4 आपन 9 रिख सकते हैं और इसी तरीके से यहां पर देखा जाए यह 4 आपन 8 लिख जा Лिख सकते हैं तो इस तरीके से हम Question Number First के बारे में जिसमें आप देख पार हैं कि यहां पर हमे हमें सिक्स पार्ट च异ए ऐसे में एक पार्ट को कलरने हैं कि इस तरीक के से पर्फथ को कर सकते इस को भी हम कलर करदेगे यहां पर त्री पार्ट को करना है तो आप इस पार्ट को कर सकते हैं और इस पार्ट को भी कर सकते हैं और इस पार्ट को भी आपको कलर करना होगा तो आप इस तरीके से जब आप कलर करेंगे तो आपको समझ आने लगें कि सारी का सारी चीजिए कि हमें तीन पार्ट जो क्या ह तो इस तरीके से जो पार्ट दियो है उसके कोड़िक हम कलर कर सकते हैं उसके कोड़िक हम बिल्कुल कलर कर सकते हैं आप चाहें तो यह देखे लिए वन पार्ट हमारा बिल्कुल कलर हो जाएगा यहां पे वन पार्ट को कलर सकते हैं, इस पार्ट को कलर सकते हैं यहां पे भी हम चाहें तो इस तीन पार्ट को कलर कर सकते हैं और यहां पे हम फोर पार्ट को कलर कर सकते हैं तो इसी तरीके से कर हम बात करें Q3 के बारे में तो वहाँ पे हमें यह बताना है question number third के अंदर कि कौन सा जो part है वो error है उसके अंदर अगर error है तो किस तरीके का error है यह हमें find out करके बताना है तो आप देख़ा है this is a 1 upon 2 तो yes हमके सकते हैं कि this is 1 upon 2 यहाँ पे लिखा अगर हमको fraction को बनाना है करेक्ट करना होगा इस वज़े से यह error है अब हम बात करेंगे question number fourth के बारे में और उसे देखते हैं समझते हैं कि किस तरीके से उसे solve करना है question number fourth के अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमें fractions में बताना है एक day is eight hours देखें one day के अंदर कितने होते हैं अगर आप से मैं पूछ हूँ कि one day के अंदर कितने hours होते हैं तो आप कह सकते हैं 24 hours होते हैं इसी तरीके से अगर हम बात करें fraction of eight hours के अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे eight upon 24 लिख लेंगे तो इसको cancel out करेंगे तो one upon three जो होगा तो वो हमारा answer होगा इसी तरीके से हमें find out करना है question number 5th question number 5th जो दिया होगा न what is a fraction of an hour is 40 minutes 40 minutes का fraction क्या होगा लेकि बहुत simple है one hour equal to क्या होगा one hour equal to 60 minutes और इसी तरीके से अगर हम हमें fraction find out करना है 40 minutes का तो अगर हम find out करना चाहें fraction of 40 minutes अगर हम 40 minutes के fractions को find out करना चाहें इसको हम लेकि सकते हैं 40 upon 60 cancel out करेंगे यह हो जाएगा 2 upon 3 यह हमारा answer होगा completely इसी तरीके से अगर हम बात करें question number 6th के बारे में तो जो हमारा question number 6th है इसके अंदर दो questions दिया होगा दो questions और अगर इसको आप ध्यान से पढ़ें सबसे पेले लिखा हुआ है कि आरे आवे menu and vivek shared lunch वो लंच यह कर रहे है और यह has brought two sandwiches इसने उसके पास दो sandwich है one made of vegetables and one of jam the other two boys forget the bring their lunch और जो दो लोग है वो अपने लंच लाना बूल गहा है आरे agree to share sandwich जो आ रहे है वो सबके साथ share करने के लिए तयार हो गया है so that each person will have an equal share of each sandwich तो सबको हमें क्या करना equal shares दे रहे हैं देखिए तो how can ra divide each sandwich so that each person has an equal share कैसे divide करेगा कि equal share में होगा बहुत simple इसका answer अगर मैं बात करूँ देखिए जो आ रहे है आरे agree को क्या करना चाहिए वो divide करेगा three equal parts में और सबको one one parts देखिए और यह will divide वो divide करेगा each sandwich each sandwich into three equal parts into three equal parts into three equal parts and give one part and give one part and give one part and give one part of each sandwich of each sandwich next question के बारे में की next question हमारा क्या दिया हुआ है किस तरीके से इस question को solve कर सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे यहां दिया हुआ है कि कंचिना dies dresses she had died to 30 dresses और c has so far finished twenty dresses what fraction dresses has been finished उसने कितने dresses को finished कर लिया है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि total number of dresses कितनी है तो सबसे पहले हम देखेंगे इसका तो fraction इसका find out करना है fraction find out करना बड़ा easy है fraction इसका कैसे find out करेंगे twenty upon thirty cancel out करेंगे two upon three आएगा answer ten twos are twenty और ten threes are thirty बहुत simple था यह question इसी तरीके से हम बात करेंगे question number eight के बारे देखें natural numbers हमें लिखने, natural numbers क्या होते है सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए और आपको बता दो कि जो whole number होते है वो zero से start होते है natural numbers हमें लिखने है two से लेके twelve तो two से लेके twelve तक अगर natural numbers लिखे जाए तो क्या होंगे one हमें count नहीं करना, two से में लिखना है two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, and twelve अगर इस तरीके से अगर हम लिखें तो सबसे पहले हम बात करेंगे prime numbers की कि इन में से prime numbers कुतने इस fraction में यह prime number आपको पता होना चाहिए prime number क्या होते है, prime number भी number होते है जो खुद से डिवाइड होते है, two खुद से डिवाइड होते है, three खुद से डिवाइड होते है, four, two से डिवाइड होते है, five खुद से डिवाइड होते है, seven खुद से डिवाइड होते है, eleven खुद से डिवाइड होते है तो यहां पे total number of यहां पे देखेंगे तो वो 11 है हमारे पस और इनका fractions निकालना है prime number का तो इसका fraction क्या हो जाएगा यहां पे जो number दिये हुए 1, 2, 3, 4 and 5 और यहां पे जो number दिये हुए वो हमारे पस दिये हुए 11 तो 5 upon 11 यह इसका answer होगा इसी तरीके से आप हम बात करते है question number 9 के बारे में देखे हमें क्या करना है natural numbers लिखने है वो जिरो 2 से लिखे वोण 13 तक लिखना है वो जिरो 2 से लेकर करके तो सबसे पहले natural numbers अगर हम बात करे तो natural numbers आपको बता यह इब ही डाय था कि natural number क्या होते है natural numbers को सब सिफे 104 105 106 107 108 109 110 11112 113 यह हमारे नेचरल नंबर्स होगे और इसी तरीके से नेचरल नंबर के बाद अगर हम से यहां पर पूछा जाए कि प्राइम नंबर्स इन में से कितने हैं तो प्राइम नंबर्स आपको पता है अभी मैंने पिछले प्राइम नंबर्स होते हैं जो खूद से डिवाइड होते हैं और 113 फ्रक्षन के बात करें तो fraction हमारा क्या find out होगा fraction होगा हमारा 4 upon 12 वोगी 4 हमारे prime number से और total number से यहां पे 12 तो इसको अगर cancel out करेंगे तो हमारे पर सजाएगा 1 upon 3 और यह इसका answer होगा अब हम बात करते हैं question number 10 के बारे में और उसी समझते हैं कि किस तरीके से हम उसको लिख सकते हैं अब यहां पे देखी किस तरीके से लिखने और समझने की बात करते हैं तो यहां पे total number of x कितने 4 है total number of circles हमारे 8 हैं लेकिन x वाले 4 हैं तो total circle यहां पे अगर बात की जाए total circles हमारे पास कितने हैं total circles तो हमारे पास 8 हैं और अगर बात करें number of x की तो number of eggs, वो हैं हमारे पास 4 वाले, तो 4 upon 8 लिखेंगे, cancel out करेंगे, तो इसका जो answer आएगा, वो आएगा, 1 upon 2, ये इसका answer होगा, ये इसका fraction कहलाएगा, कभी भी हम जब इसको simplify करते हैं किसी भी fraction को तो वो सेम नंबर से डिवाइड होना चाहिए, इसी इसका आप हमेशा ध्यान रखें, इसी तरीके से अब हम बात करेंगे, question number जो हमारे 11 है उसके बारे में, बहुत ही interesting question है, question number 11, question, question, receive a CD player, अपने बड़े को से CD player मिल रहा है, see bought 3 CDs and received 5 others, उसने 3 खरीदी और 5 उसे मिली, what a fraction of total CDs, see buy and what a fraction of receive, see gift, total number of CDs की तोजे, सबसे पहले तो ये हम find out करते हैं, उसके बाद हम one by one करके जो खरीदी है उसका fraction और जो उसे मिली है उसका fraction, दोनों का find out करेंगे, तो total number of CDs, total number of CDs, तो कितना हो जाएगा, हो जाएगा हमारे पास, 3 plus 5 equal to 8, अब fraction of purchased CD, fraction of purchased CD, वो कितना हो जाएगा हमारे पास, purchase उसने 3 करी है, तो 3 आप हमाने 8 हो जाएगा, और इसी तरीके से हम fraction find out करेंगे, receive CD खा, fraction of receive CDs, तो कितना हो जाएगा हमारे पास, 5 upon 8, तो इस तरीके से हम इस complete chapter को समझ सकते हैं, और उमीद करता हूँ कि ये chapter आप सभी लोग को समझ आयोगा, thank you so much, thanks for giving your precious time at the last, God bless you, thank you so much.